जीवनतिका वृत श्रावन मासना पहेला शुक्रवारे आ वृतनो प्ररम्ध करवोू। वरत कर्णारेस्वारे वहेला उठी स्णान करी पांच दिवेटनो दिवो करवों अने भक्तिभावे वंदन करवा पिलाँ वस्त्र पहेरवा नहीं। पाटला उपर दिवो मुकी पूष्ट चोखा कंकुथी जीवनती कानू पूजन कर्वू मने वार्ता सामबड़ी घणां वर्षो पहलांनी वाद छे बीरपूर नामे एक नगर्मां सुषीर कुमार नामे एक राजा राज्य करतो हतो तेने सुलक्षना नामनी एक पत्नी हती, पती पत्नी धार्मीक व्रुप्तिना हतां धरम ध्यान करवामां तेयो आखो दिवस पसार करतां हतां परन्तु पेली कहेवत छेने केधर्मीने घेर जधार पड़े छे ए न्याए ए बंगने भवती क्रिते खूब जसुखी हतां परन्तु अंतर थी तेयो दुखी हतां कारण के लगन कर्यो घणो समय विती गयो होवा छतां तेमना घेर हजू सुधी पार्नूं बंधायूं नहतूं एक दिवस राणी ने एक विचार सुजियो तेने नगरनी दायनने बोलावीने बधी बात करी थोड़ा मनीना पची दायन एक ब्राह्मनी ने तया जन्मेलूं बालक उठावी लावी अने राणी ने सोंपी दिगूं त्यार बाद घंडेरो पिटावी नगरमां जाहेर करी दिगूं के राणी एक उत्ररत्नने जन्माप्यों छे आथी आखा नगरमां आनन छवाई गयो सव कोई उल्लास मनावा लागियो परंदु जे ब्राह्मनी नो बालक गूम थयो हतो ते चोधार आंसुए रडवा लागी तेना दिलमां अने घरमां गमगी नी छवाई गयी परंदु ते ब्राह्मनी मा जीवन ती कानूं बुलत करती हती आथी स्वक्नमां आवी ने माए तेने आश्वासन आपतां कहियों तूं जराई चिंता न करीश तारूं बालक ज्यां हशे त्यां सलामत हशे हूं तेनूं सदाय रक्षन करीश आवातने घणां वर्षू विती गयां पेलूं बालक मोटूं थाई गयूं तेनूं नाम अम्रकुमार राखवा मां आवियूं समय थतां तेनो राज्या भीशे थयो अने हवे ते राज्या बग्यो तेना पिता सुशील कुमार उनुर्ट्यू पाम्या एक दिवस अम्रकुमार पोता ना पिता नूं श्राद्ध करवा गया जी जवा निकलियो रस्ता मां रातवा सो करवा ते वाणिया ने त्यांग रोकायो राह्मनी ने वचन आप्या मुझब माज जीवन्तिका अम्रकुमार नूं रक्षन करवा ते आग आवी पहोंचे आग हवे बन्यूं एवूं के अम्रकुमार जे वाणिया ने ते आग उतर्यो हतो ते आग आजे तेना बालक नी चट्थी मांग लेख लखवा विधाता आवी पहोंचे आग परन्तु बारना मांग मा जीवन्तिका ने उभेलां जोई विधाता संताई ने उभा रहयां माए वाक्षित मांग जानी लिगूं के आ बालक नूं छ दिवस पचिन रुत्यू थवानूं छे अने ए प्रमाने लेख लखवा विधाता आवी पहोंचे आग आथी तेमने विधाता ने आजना करी के जयां मारा पगलां पडे त्यां कदा पी अमंगल थाए नहीं माटे तारे आ बालक नूं दिर्घायूं लखवूं पडशे वःधाता आए मानी आजना माते छड़ावी वाणियाने आजनी खूब शिनता हति कारन के तेने त्यां आज दिन सुधी चेटलांं बालको जन्यां थे छ दिवस पचिन रुख्यू पाम्यां हता आजे पना अनवा बालक नो जन्मने छ दिवस थया हता बीधा ता तेनो लेख लखवा आववाना हता परन्तु वाणियाना आश्चर्य वच्छे तेनो छोक्रों जीवी गयो आथी ते खूब जराजी थयो अने मनोमन विचार करवा लागयो के जरूरा अतिती शुपनियार पगलानों हो जो ये नहीं तर मारूं बालक आजे जीवीूं नहो ताथी ते अतिती बनिने आवेला अम्रकुमार नी खूब सारी रिते खातर बरदास्त करवा लागयो थोड़ो समय रोकाया पची अम्रकुमार जवा निकलियो त्यारे मानिय आय पाचा फर्तां फरी पोताना त्यां आवानों आग्रह करियो अम्रकुमार एहा पाड़ी अने त्यांती चालतो थयो गयाजी पहोंच्या पची अम्रकुमार पिंद धरावा नदी मांगू करियो तेना आश्चर्य वच्छे नदिमांती बे हाथ बहार आव्या, तेने चुक्चाप, ए हाथ मांग पिंड मुकी दिधो, त्यार बाद ते फर्तो फर्तो फरी पाचो ए, मानियाना घेर आवी पहुंचियो, ए दिवसे वानियाना घेर बीजा, बालकनो जन्म थयो हतो अने आज छट्को दिवस हतो, मानियो, अम्रकुमार ने पोताने घेर आवी पहुंचे लो, जोई खुग राजी थयो, विधाता ए जराक्तरे फरी पाचा बालकना लेख लखवा आवी पहुंचियां, तेमने जोई मां जीवनती काए रोक्यां अने फरी पाचुने, बालकनों दीरग खाईू लखवा जनावियों, विधाता ए तेमनूं कहियों तो मानियूं पन, जता जतां तेओ मा जीवनती काने पूच्या विनान रही शक्यां के, मा, तमे आ वाणियाना घेर के मा आव्यांग छो, आ वाताची दर्म्यान अम्रकुमार जागी गयो हतो तेने मा, जीवनती नीचे जती नथी अने चोखानू पाणी ओलंगती नथी माटे मारे आ राजकुमार नू रक्षन करवा आवूं पड़े छे ए ज्यांग जाए त्यांग एनी पाचल मारे जबूं पड़े छे अम्रकुमार आ सांगली आश्चर्य मांग पड़ियो तेने आ वीशे तपास करव मनमा निश्चे करियो बीजे दीवसे ते वाणियानी रजा लई चाली निकलियो अने महेल मां आवी ने राणी ने पूछवा लागियो मा तमे कईयूं व्रत करो छो मा ए आश्चर्य पामी कईयूं बेटा हूं तो एके व्रत करती नथी आ सांगली अम्रकुमार ने खात्र पिलांग वस्त्रो पहरी ने जमवा आवी हूं सव कोई जमवा आवयां अम्रकुमारे पोताना गुपतचर ने पूछीूं के हजू कोई जमवा आवामां बाकी नथीने त्यारे तेने जवाब आप्यों के महाराज एक ब्राह्मनी जमवा आवाणी ना पाड़ेछे कारण क आजे एने जीवन ती कानू बुरत राखियू छे। आथी ते पिलांग वस्त्रों पहेरी ने जम्वा आवी शके तेम नथी। आ सांगरी अम्रकुमार खूश थाई गयो। तेने ताबर तोब एक दासी मारफ ते अन्य रंगना कपडांग मोकलावी ए ब्राह्मनी ने घंधरों ओर कोनू पहेरी महल माँळावी। अम्रकुमार अने ब्राह्मनी ने जर एक थै त्यांग जसॉना आश्चर्य वज्चे ब्राह्मनी ना स्तन्मांग Tी दूब्धनी सेरो छुटी अने अम्रकुमार ना मोंग पर पड़ी। आ जोई सव आश्चर्य मांग पड़ी गया अने अंदरों अंदर वातों करवाला गया अम्रकुमार माने बेटी पड़ियो ब्राह्मन ये आश्चर्य पामी अम्रकुमार ने पूचियू बेटा, तेंग मने केवी रिते ओलखी काड़ी तेना जवाब मांग अम्रकुमारे मा जीवन्ती का ए कहली वात कही संब्लावी तथा गयाजी नदी मां हाथना ठहेला दर्शन नी पन्ड वात करी ए पची ब्राह्मनी ने अम्रकुमारे महेल मांग जराखी बस त्यार थी जनगरनी स्त्रियोए पोताना बालकोनी रक्षा माटे मा जीवन्ती कानू व्रत शरू करीओ ए मागनी एक स्त्रिये ए ब्राह्मनी ने पूछिऊंके आवरत शीरीते थाई तेना जवाब मांग ए ब्राह्मनी ए कहिऊं, बहेन, श्रावन मासना शुक्रवारे आवरत करवू ए दिवसे, माताजी समीक धूप दिख करवा, तेमनी खूजा करवी अने बालकोना रक्षन माटे प्रार्थ ना करवी, नई वेद्यमां साकर नो कंसार धरावो तथा एक टानूं करवू, ए दिवसे जुठूं न बोलगू, कोईनी निंदा न करवी अने पिलां वस्त्रों न पहेरवा, पिलां अलंकारों न पहेरवा, पिलां मांडवा नीचे बेसूं नही के चोखाना पाणी ने ओलंगूं नही लाल वस्त्र पहेरवा, आ व्रत नव वर्ष सुधी करवू, त्यार बाद आ व्रत नूजूती वखते एक सवभाग्य वतिस्त्री, एक कुमारी का अने एक बालक ने बोलावी तेमनी पुजा करवी अने जमाडवा आती बालकों पर मानी अमी दुरूष्टी रहे छे अने